कैसे हो आप सब? Welcome you all to our YouTube channel SSC ALLROUNDER. देखिए SSC ALLROUNDER एक ऐसा चैनल जिस पर अगर आप विश्वास करते हो तो आप ज़रूर एक अलग डिफरेंस महसूस करोगे कुछ महीने बाद, कुछ दिनों बाद। तो यही कहूँगा कि अगर आप एक strategy वीडियो खोज रहे हो कि SSC CGL mains की तैयारी मैं कैसे करूँ, कौन सी बुक को फॉलो करूँ, कौन से कोर्सेज को फॉलो करूँ, कौन से paidcourse लूँ या नहीं लूँ, ये चीज़ें सारे डाउट जो हैं आपके हम सोल्व कर देंगे अगर आप इस वीडियो को पूरा देखोगे। और आपको वीडियो पूरा देखने के बाद आपका रिव्यू डेफिनेटली बेटर होगा, आप ज़रूर एक खुशी महसूस करोगे, आपको लगेगा कि हाँ यार एक कुछ अच्छा मैंने देखा है आज, कुछ अच्छी वीडियो मैंने सुनी है और जो आपको ज़रूर हेल्प करेगी मेंस में। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना, वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप मत करना, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को पूरा देखोगे तो I don't think कि आप किसी भी दूसरी वीडियो को आपको देखने की ज़रूरत पड़ेगी यूट्यूब पे। तो अगर चैनल पे आए हो तो चैनल को subscribe जरूर कर लेना, क्योंकि आपका एक subscribe जो है हमें मोटिवेट करेगा आगे और भी अच्छी चीज़ें करने का और अच्छे वीडियोस लाने का। तो चलिए चलते हैं वीडियो पे। साथ ही साथ अब बात कर लेते हैं देखिए mocktest की। mocktest के बारे में आपको अभी से मैं ये सलाह दूंगा कि आप डेली दो दिन में एक mocktest ज़रूर देते रहना मेंस का। देखिए अब पर डे मॉक देने वाले हैं कई लोग और वो देंगे भी, बट मैं ये कह रहा हूँ कि अगर हम दो दिन में एक मॉक दे रहे हैं बट उसको हमने बहुत अच्छे से एनालाइज किया है, उन चीज़ों को हमने देखा है, हमारी कमियां कहाँ हैं, उन चीज़ों को इंप्रूव करके हमने वापस दो दिन बाद एक mocktest दिया, तो वो बेटर है देन कि हम एक दिन में एक टेस्ट दे रहे हैं बट उसको अच्छे से एनालिसिस भी नहीं किया और नेक्स्ट डे में फिर हमारी वही है कि हम सोच रहे हैं कि यार मेरे को नया मॉक देना है। तो उससे क्या होगा कि आपने जो टेस्ट दिया है ना उसकी क्वालिटी को आप नहीं पहचान पाए, उसमें जो गलतियाँ थी आपने उसको ही नहीं देखा सही से और आप नेक्स्ट mocktest पर चले गए। अगर आप देना चाहो तो दे सकते हो पर डे मॉक, बट उसको अच्छे से एनालिसिस करना है, उसको अच्छे से उसमें से कमियां छांटनी है, ये देखना है कि मेरे कौन से टॉपिक्स में गलत हुए, कौन सी कैलकुलेशन में गलत हुआ, या मेरे कैलकुलेशन में गलत हुआ या कंसेप्ट में गलत हुआ। mocktest को एनालिसिस बहुत अच्छे से आपको करना है, उसके बाद next, next day next mock test पे चलना है। तो यही कहूँगा कि अगर आप डेली mocktest दे रहे हो तो अच्छी बात है, बट उसको अच्छे से एनालिसिस करना। बट I will suggest कि अभी के लिए आपको पर दो दिन या तीन दिन में एक mocktest देना चाहिए और उसकी कमियों को देखना चाहिए कि यार मैंने कहाँ लेक किया, और उन कमियों को अभी पहला जो एक डेढ़ महीना है इसमें ये सोचना चाहिए कि उन कमियों को मैं सारे को दूर कर दूँ। जब मैं लास्ट के दो महीने बचे तो या लास्ट का एक डेढ़ महीना बचे तो उसमें मैं पर डे मॉक दूंगा, बट अभी मैं ये देखूँ कि मेरी कमियाँ कहाँ हैं, मेरी कैलकुलेशन में कमी है या कंसेप्ट में कमी है, कौन से टॉपिक में कमी है, ताकि उस टॉपिक के, उस कंसेप्ट के, उस कैलकुलेशन के मैं बार बार प्रैक्टिस कर सकूँ और देख सकूँ कि मेरी सारी चीज़ें मजबूत हो रही कि नहीं हो रही। तो ये ज़रूर कहूँगा कि mocktest दो बट वाइजली दो। ये देखो पहले कि मेरी कमियाँ कहाँ हैं, उन कमियों को इंप्रूव करो और उसके बाद नेक्स्ट mocktest पे जाओ। तो अभी आपके लिए यही सजेस्ट करूँगा mocktest को लेकर। अब देखिए कई सारे डाउट होते हैं paidcourses को लेकर। तो ये paidcourse, paidcourse का मैं यही कहूँगा कि अगर आपने प्री से पहले एक बार अच्छे से सिलेबस कर रखा है, एक बार अपनी सारी चीज़ें कर रखी है, आपके पास सारे सब्जेक्ट, सारे टॉपिक्स के नोट्स हैं, ठीक है, सारे सब्जेक्ट के नोट्स हैं, तो अभी आपको कोई भी paidcourse की कोई भी नीड नहीं है। मैं ये कहूँगा कि कोई भी ऐसा नहीं है कि मैंने सुना है कि कई लोग सोच रहे हैं, कई दोस्त सोच रहे हैं कि यार पैटर्न चेंज हो गया, हो सकता है कि चीज़ें हार्ड आएगी या कुछ इरेलीवेंट चीज़ें आ जाएगी या कुछ अलग से आ जाएगी। तो मैं यही कहूँगा कि भाई जितना आप सोच रहे हो तो टीचर्स वगैरह जो हैं, अगर कुछ अलग पैटर्न आ गया, कुछ अलग चीज़ें आ गई, तो टीचर वगैरह ऐसा नहीं है कि उनको पता है कि ये पैटर्न आएगा और मैं उस चीज़ को पहले से करवा दूँ, उनके लिए भी वो नया ही होगा। तो आप ये मत सोचो कि अगर पैटर्न चेंज हो रहा है तो मतलब कुछ अलग चीज़ें आ जाएगी, चीज़ें वही आनी है और आपको वो कोर्स में भी वही चीज़ें कराएंगे जो करवाते आए हैं। तो अगर आपने प्री से पहले अच्छे से कोर्स कर रखा है ना, तो आपको कोई नीड नहीं है किसी भी paidcourse की। अगर आप उन्हीं चीज़ों को बार बार रिवाइज करोगे ना तो वो बेटर देन कि आप उस paidcourse को एक बार देख रहे हो और जो पहले से आपने रिवाइज कर रखी है चीज़ें उनको आप देख ही ना पाओ। मेरी बात का सारांश ये है कि अगर आपने paidcourse लिया, मान लो आपने उसकी क्लासेस की, उसका कंटेंट देखा, उसके कंटेंट को या तो आप क्या करोगे, उसके कंटेंट की पीडीएफ्स देखोगे या क्या करोगे, उसके नोट्स बनाने की कोशिश करोगे, तो नोट्स बनाने में टाइम जाएगा। और अगर आप कंटेंट ही देख रहे हो, केवल पीडीएफ भी देख रहे हो, तो उससे लॉस क्या होगा कि जो आपने पहले से नोट्स बना रखे हैं, जो आपने इतने महीनों की मेहनत से पूरा संजो रखा है अपना पूरा कोर्स वगैरह, नोट्स वगैरह आपने एक जगह जो बना रखे हैं, तो उनसे आप दूर होते जाओगे। होगा क्या कि आप जो नया वो पढ़ा रहे हैं उन कंटेंट को आप देखने लग जाओगे और जो आपने पहले से चीज़ें कर रखी है उन चीज़ों का रिवीजन आपको नहीं हो पाएगा। ये देख लेना, आप अगर कोर्स कर भी रहे हो तो आपके साथ ये चीज़ें होगी, क्योंकि मैंने दिया है ना मेंस, मेरे को पता है कि क्या चीज़ें होती है यार। जब हम paidcourse कर रहे हैं ना, उसको कर रहे हैं, उसका कंटेंट देख रहे हैं, नया कंटेंट आ रहा है, नए क्वेश्चन आ रहे हैं, हम सोच रहे हैं कि यार बहुत अच्छा प्रॉफिट हो रहा है। वो क्यों लग रहा है? क्योंकि हमने जो पीछे नोट्स बना रखे थे, जो नई चीज़ें बना रखी थी ना, जो हमने एक पूरा संकलन कर रखा था कि यार ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये हार्ड है, ये मेरे को बार बार देखनी है, उन चीज़ों से हम दूर जा रहे हैं, उन चीज़ों को भूल रहे हैं। तो अब हमें ये जो नई चीज़ें हैं वो लग रही है कि यार ये सर करवा रहे हैं तो ये बहुत बेहतरीन करवा रहे हैं और मेरे को अच्छा मज़ा आ रहा है। बट आप ये नहीं समझ रहे कि जो आपने पहले चीज़ें की है ना, आप उन चीज़ों को भूल रहे हो, इसलिए यहाँ मज़ा आ रहा है। अगर आप उन्हीं चीज़ों को बार बार रिवाइज करते और उन्हीं चीज़ों के बेस पे अपने नए जो पीवाईक्यू हैं वो करते तो आपको ज़्यादा प्रॉफिट होता देन कि आप उस टीचर के नए कंटेंट को देख रहे हो, ठीक है। क्योंकि चीज़ें वही आनी है, ऐसा नहीं है कि टीचर आपको कोई पहले से गेस करके बैठे हैं कि यार वो कुछ अच्छा बताएंगे, कुछ पैटर्न चेंज होने वाला है तो वो चीज़ें बता देंगे आपको, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। वो भी पीवाईक्यू ही कराएंगे, जो भी रिसेंट एग्जाम्स हो रही है उनके पीवाईक्यू कराएंगे। तो यही कहूँगा कि अगर आप इस चांस में जा रहे हो, इस सोच में जा रहे हो कि यार पैटर्न चेंज हो गया तो कुछ नई चीज़ें आने वाली है और टीचर्स वगैरह वो नई चीज़ें करवा देंगे और आपका कुछ स्पेशली हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। ना तो नई चीज़ें आने वाली है, ना आपको वो टीचर्स नई चीज़ें कराने वाले हैं, करवाने वाले वही चीज़ें हैं, वही पीवाईक्यूज आपको करवाएंगे और वही पीवाईक्यूज आपकी books में, आपके नोट्स में जो आपने पहले से बना रखे हैं। तो अब आप खुद डिसाइड कर लो कि वो चीज़ जो आपने महीनों तक पढ़ी है, अपने नोट्स बनाए, उन चीज़ों से दूर जाना बेटर है और टीचर ने जो नया कंटेंट दिया उस कंटेंट के पास जाना बेटर है, या जो पहले से आपने पढ़ रखा है उन्हीं चीज़ों को आप 5 से 10 बार रिवाइज़ कर दो, इतना टाइम आपके पास अभी है, और उन चीज़ों को रिवाइज़ करके आप जो पीवाईक्यू की बुक आपने पहले से लगा रखी है या जो क्वेश्चन देख रखे हैं या जो बुक ला रखी है उस बुक को आप 5 से 10 बार कर दो, वो चीज़ें बेटर है। तो दोनों में से अगर आप चूज करोगे तो वो आपका डिसीजन होगा कि आपने क्या चूज किया है और उसके हिसाब से आप चलो। अगर आपको लगता है कि आपने जो पहले से नोट्स पढ़ रखे हैं या जो पहले से पीवाईक्यू कर रखे हैं उनको बार बार करने से बेटर ये होगा कि आप कोर्स लेके उनके कंटेंट को करो, तो आप जरूर ये कर सकते हो। बट I will suggest कि कुछ ऐसा नया नहीं होने वाला। अगर आपके पहले से बेसिक्स क्लियर हैं, आपको चीज़ें समझ में आती है, आपके नोट्स बनाए हुए हैं, तो आपको किसी भी टीचर का कोई भी कोर्स लेने की नीड नहीं है, ठीक है। अब देखिए होता है कि कुछ जो भाई हैं, कुछ बंधु हैं, दोस्त हैं, तो उनका हो सकता है सिलेबस ही कंप्लीट ना हो या उन्होंने पहले से कभी मतलब मैथ्स का जो कोर्स है वो किया ही ना हो, तो उनके लिए मैं कहूँगा कि आप कोर्स ले सकते हो, क्योंकि आपको सच में नीड है, क्योंकि आपने कभी नोट्स बनाए नहीं या आपको टॉपिक्स पता ही नहीं है। तो अभी आप अगर कोर्स कर लोगे तो आपको जल्दी जल्दी चीज़ें रिवाइज हो जाएगी या किसी टीचर से आप समझ लोगे। बट अगर आपके नोट्स बनाए हुए हैं तो मैं नहीं रेफर करूँगा कि आप किसी टीचर का कोर्स लो।
तो ये हमने बात की कि paidcourse लेना या नहीं लेना। अब देखिए बात करते हैं books की कि किस सब्जेक्ट की हमें कौन सी बुक जो है वो पढ़नी चाहिए और कितनी बार पढ़नी चाहिए वगैरह वगैरह। तो देखिए मैथ सब्जेक्ट, तो मैथ सब्जेक्ट में कौन सी बुक आपको रेफर करनी चाहिए। देखिए अगर आप मैथ सब्जेक्ट की बात करते हो तो आपको एक प्रैक्टिस बुक चाहिए और प्लस आपके पास नोट्स हैं वो आप अपने नोट्स को रिवाइज कीजिए और साथ आपने कोई भी प्रैक्टिस बुक, आप चाहे किरण की ले लो या अभी पिनेकल को टी सी एस एम सी क्यू आते हैं वो बुक ले लो, आपको एक बुक रखनी है और एक आपको नो-, नोट्स रखने हैं अपने पास, उन दोनों चीज़ों को आपको देखना है। तो आपके पास बुक होनी चाहिए, कोई भी एक पीवाई की बुक, चाहे वो किरण की हो या राकेश यादव सर की हो या पिनेकल की T C S M C Q, Pinnacle T C S M C Q अच्छी बुक है, आप वो भी ला सकते हो। तो अगर आप एक बुक रखोगे और उसी बुक को पाँच सात जितनी बार आप कर सकते हो, क्योंकि जितना आप मेहनत कर सकते हो वो आप जानते हो कि मैं यार इतनी बार इस किताब को कर सकता हूँ, या अपना टारगेट बना सकते हो कि मेरे को इतनी बार करनी है, डेली इतने क्वेश्चन करने हैं, तो वो आपके उस एबिलिटी पे डिपेंड करते हैं। तो जितनी बार आप उस चीज़ को करोगे ना उतना ही आप निखरोगे। आपको हर बार जितनी बार आप करोगे उस बुक को उतनी बार आपको लगेगा यार इस बार मैंने और कुछ नई चीज़ें सीखी है, इस बार मैंने कुछ और नए कंसेप्ट सीखे हैं इस बुक से। आप जितनी बार उस एक बुक को करोगे, उस एक सोर्स को करोगे, तो वो आपको प्रॉफिट करेगा। देन की अगर आप ये सोच रहे हो कि यार उस टीचर ने ये पीडीएफ डाल दिया, उस चैनल पे पीडीएफ आ गई, मैं वो कर लेता हूँ, या इस टीचर की प्रैक्टिस क्लास है वो देख लेता हूँ, उसके बाद वो कर, जो पीडीएफ उन्होंने दे रखी है वो कर लेता हूँ, तो वो चीज़ें आपको कुछ नहीं करेगी, आपका टाइम वेस्ट करेगी, आपको जो अपने जो आपके राह है ना उसको भटकाएगी और कुछ नहीं करने वाली वो चीज़ें, क्योंकि उन चीज़ों में हो सकता है कि आपको कुछ एक दो चीज़ें नहीं दिखी हो उस क्लास में, उस कंटेंट में, उस पीडीएफ में, पर जब आप उन चीज़ों को एक बार कर लोगे और वापस क्या होगा कि आप उन चीज़ों को कनेक्ट में नहीं रहोगे, आपको वो पीडीएफ दोबारा कहीं मिलेगी नहीं है, हो सकता है आप भूल ही जाओ कि मैंने कोई पीडीएफ भी की थी, तो वो चीज़ प्रॉफिट नहीं करेगी आपको, क्योंकि ये चीज़ें मेरे को पता है कि छोटी छोटी सी क्या चीज़ें होती है, कहाँ कहाँ हम टाइम वेस्ट कर सकते हैं। तो मैंने भी किया है, तो उन चीज़ों से सीखा है कि यार ये चीज़ें मैं और नहीं करता तो और अच्छा हो जाता, या और चीज़ें मैं इंप्रूव कर सकता था। तो ये कहूँगा किसी भी टीचर की पीडीएफ से सोल्व करने से बेहतर है, किसी भी टीचर की क्लासेस देखने से बेहतर है कि अगर आपके बेसिक्स क्लियर हैं, आपने कंसेप्ट पढ़ रखे हैं, आपको नोट्स समझ में आ रखे हैं, तो आप एक पीवाई की बुक लीजिए और उसी को पाँच सात जितनी बार आप कर सकते हो, मैं ये कहूँगा उतनी बार उस बुक को कीजिए, ठीक है। तो मैथ्स के लिए आपको एक टी सी एस एम सी क्यू की बुक कोई सी भी आप जो ला सको वो लाओ और उसी को बार बार करो। प्लस कि आप जो mocktest दे रहे हो वहाँ से जो क्वेश्चन आ रहे हैं तीस तीस के सेट, आप उनको एनालिसिस करते रहो और थोड़ा बहुत कैलकुलेशन को भी टाइम देते रहो। तो मैथ्स के लिए एक ही बुक काफ़ी है अगर आप इसको ही बार बार करते हो तो। देखिए अब बात करते हैं इंग्लिश की books की। तो इंग्लिश में अगर बात करें तो एक चाहिए आपको कंसेप्ट की बुक, प्लस एक चाहिए आपको प्रैक्टिस बुक और प्लस एक चाहिए वोकेबलरी बुक। तो, तो जो कंसेप्ट के लिए नीतू सिंह की जो बुक है वॉल्यूम वन वो इनफ है। अगर आप उस बुक से कंसेप्ट पढ़ लेते हो तो I don't think कि आपके कुछ भी डाउट रहेगा। अगर आपने पहले से समझ रखा है चीज़ों को तो आपके लिए वो बुक जो है वो ग्रामर के लिए इनफ रहेगी। वोकेबलरी के लिए अगर आप ब्लैक बुक बुक लाते हो तो आपको इनफ है, आपके लिए बहुत अच्छी बुक वो काम करेगी। बहुत सारे चेंज आपको वोकेबलरी में देखने को मिलेंगे अगर आप वो बुक ला के उसको पढ़ लेते हो कई बार। देखिए आप जितनी बार उस बुक को पढ़ोगे ना उतनी बार आपको कुछ नई चीज़ें दिखेगी, यार मेरे को ये नहीं आता था, अब मेरे को ये भी आ रहा है, ये भी आ रहा है। तो अगर वोकेबलरी जो है वो आपको स्ट्रॉन्ग करनी है तो आप उस बुक को ज़रूर प्रेफर करें। आपको ज़रूर कुछ अच्छी चीज़ें देखने को मिलेगी, कुछ स्ट्रॉन्ग पॉइंट देखने को मिलेंगे, आप धीरे धीरे वोकेबुलरी में अच्छे होते जाओगे अगर आप ब्लैक बुक बुक को फॉलो करते हो। अब प्रैक्टिस के लिए भी एक बुक चाहिए, तो प्रैक्टिस के लिए मैं कहूँगा कि पिनेकल की जो टी सी एस एम सी की बुक आती है वो प्रैक्टिस के लिए अभी के सिनेरियो में सबसे बेस्ट है, क्योंकि उसमें क्या है कि अभी रिसेंट जो एग्जाम्स में जितने भी उनके सारे आपको पी वाई क्यू मिल जाएंगे। तो अगर आप उन दोनों बुक से वोकेबुलरी और कंसेप्ट पढ़ के आ रहे हो और फिर उस बुक को प्रैक्टिस के रूप में फॉलो कर रहे हो तो आपकी जो इंग्लिश है वो अच्छी होती जाएगी। और इसी बुक से आप क्या कर सकते हो, अपने जो कॉम्प्रिहेंशन पार्ट है P Q R S, cloze test या पैसेज, वो भी इस बुक से डेली आप जो है दो तीन दो तीन जो भी मैंने बताया, आप अगर उस तरह से करोगे तो आपकी सारी जो चीज़ें हैं इंग्लिश की वो सारी सोल्व होती जाएगी और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इंग्लिश के लिए अगर आप इन तीन बुक को फॉलो करते हो, I think कि रेगुलर अगर आप रहोगे तो आपकी इंग्लिश का जो लेवल है वो ज़रूर बदल जाएगा। अब बात करते हैं रीजनिंग की। देखिए रीजनिंग के लिए आपको कंसेप्ट के लिए I don't think कि कुछ नीड है। अगर आपके पहले से कंसेप्ट क्लियर है, आपने प्री दिया तो ज़रूर होंगे। तो आपको केवल चाहिए कि मैं प्रैक्टिस करूं, और प्रैक्टिस कहाँ से करनी है, आप कोई भी एक रीजनिंग की बुक ले आइए। फिर मैं ये कहूँगा कि आप पिनेकल की लाओ या किरण की लाओ, किसी भी एक जो पब्लिकेशन है उसकी बुक ले आओ और उसी बुक को क्या करना है आपको बार बार करना है। देखिए रीजनिंग में आप जितनी बार उस बुक को कर लोगे ना उतनी आपकी जो रीजनिंग की स्पीड है वो बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। आप तीस मिनट में अगर तीस क्वेश्चन कर रहे हो तो फिर पच्चीस में आ जाओगे, फिर बीस मिनट में आ जाओगे। तो जितनी बार आप उस बुक को कर लोगे उतनी आपकी स्पीड बढ़ती जाएगी। और स्पेशली जो मैंने पांच टॉपिक बताए, series, classification, missing number, coding decoding और एनालॉजी, अगर इन पांच टॉपिक को आप क्या कर लोगे, अपने टिप्स पे कर लोगे ना, तो फिर रीजनिंग का उस्ताद बनने से आपको कोई नहीं रोक सकता। तो करना क्या है कि आपको रीजनिंग में एक बुक लानी है, कोई भी टी सी एस एम सी की बुक, आप चाहे पिनेकल की लाओ, मैं प्रेफर करूँगा कि पिनेकल की आप ले आओ, ठीक है। और उस बुक को लाओगे और उसको बार बार करोगे तो आपके जो रिसेंट में जितने भी कंसेप्ट आए उन टॉपिक्स के, उन चीज़ों के, तो आपके वो सारे क्लियर हो जाएंगे। और उसके बाद आपकी स्पीड जो है धीरे धीरे इंक्रीज करने लग जाएगी। तो अब उम्मीद कर रहा हूँ कि आपके सारे जितने भी डाउट थे, चाहे वो books को लेके हो, चाहे paidcourses को लेके हो, या मेरे को डेली वाइज क्या टारगेट रखना है उनको लेके हो, या कोई भी आपका डाउट रहा होगा वो इस वीडियो में ज़रूर सोल्व हो गया होगा। अगर आपका कोई भी फिर भी आपको डाउट हो या कुछ भी चीज़ें हो जो आपको अभी समझ में नहीं आ रही हो, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें। आपको हमारे कमेंट सेक्शन में या डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, जिसमें हमारे एक मेन चैनल का लिंक है और एक डिस्कशन ग्रुप का लिंक है। तो आप डिस्कशन ग्रुप को और मेन चैनल को जाके जरूर ज्वाइन कर लो। वहाँ हम आपके लिए बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं और आपको वहाँ सारी की सारी अपडेट्स होगी, जो भी हम आगे प्लानिंग्स कर रहे हैं या जो भी SSC की अपडेट्स आती है या किसी भी एग्जाम की अपडेट आती है तो हम वो वहाँ डालते रहते हैं। आपके जितने भी डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं, या आपको जो भी चीज़ें पूछनी हो, हम मेरे से पूछनी हो या वहाँ और भी आपको सेलेक्टेड लोग मिलेंगे तो आप उनको टेक करिए, कोई भी डाउट पूछ सकते हो, कुछ भी चीज़ें पूछ सकते हो। तो आप डिस्कशन ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना और मेन चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहाँ बहुत सारे अपडेट्स हम आपके लिए डालते रहते हैं। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। और अगर तीन महीने आप इन चीज़ों को फॉलो कर लेते हो तो I don't think कि आपकी कोई एक अच्छी रैंक कोई रोक सकेगा। आप बहुत अच्छी रैंक पे जाओगे अगर आप तीन महीने इन चीज़ों को कर लेते हो। तो मैं ये कहूँगा कि जो भी लोग अगर ये चीज़ें करने वाले हैं, सोचते हैं कि मैंने बहुत अच्छी चीज़ें बताई है, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताना।
वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो हमें और मोटिवेशन मिलेगा ऐसी चीज़ें लाने का, ऐसे ही मेहनत करके और अच्छे वीडियोज़ आपके लिए लाने का, आपको और अच्छे प्रेरित करने का, कुछ वो चीज़ें शेयर करने का जो हमने की है, मैंने देखी है, मैंने एक्सपीरियंस किए और उसी एक्सपीरियंस के बेस पे जो मैंने गलतियाँ की है वो आप ना करो। इन सभी चीज़ों को मैं शेयर करता रहूँगा। अगर आप, तो आज के इस वीडियो में उतना ही। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और सारी चीज़ों में क्लियरिटी आई होगी कि आपको किस तरह से आगे अप्रोच रखनी है, चाहे वो books को लेके हो, paidcourses को लेके हो, mocktest को लेके हो, या किस तरह से आपको डेली टारगेट्स रखने हैं, इन चीज़ों को लेके हो। तो अगर आपने वीडियो अच्छे से ध्यान से सुना है और मुझ पर ट्रस्ट किया है तो आपको डेफिनेटली ये चीज़ें जो है वो बहुत प्रॉफिट करेगी। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए बाय बाय दोस्तों, जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, नए कंटेंट के साथ, नई चीज़ों के साथ, नए एक्सपीरियंस के साथ। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। बाय बाय दोस्तों।